सो, आज का हमारा टॉपिक है energy stored in a capacitor. आप जानते हैं कि जो capacitor होता है, capacitor का प्रॉपर्टी होता है चार्ज को स्टोर करना, यानी कि जब चार्ज को स्टोर करेगा मीन्स कुछ एनर्जी को भी स्टोर करेगा, ठीक है। तो किसी भी capacitor में कितनी एनर्जी स्टोर होगी ये हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। तो चलो देखो, let us suppose this is a capacitor, हमने कोई capacitor ले लिया और इस capacitor का टोटल Capacitance हमने सी मान लिया और इसको जब हम किसी सोर्स के साथ कनेक्ट कर दिए, यानी कि कुछ पोटेंशियल हमने इसको सप्लाई दिया, तो इस कंडीशन में कह सकते हो कि Q अमाउंट ऑफ चार्ज इसमें फ्लो कर रहा है, या ऐसे चलो ठीक है, Q, Q amount of charge इसमें फ्लो कर रहा है। तो इस capacitor में कह सकते हो आप कि अभी कोई चार्ज नहीं स्टोर था, लेकिन जब हमने इसमें कुछ पोटेंशियल अप्लाई किया तो इस कंडीशन में इसमें चार्ज स्टोर होना शुरू हो जाएगा। यानी कि जीरो से लेकर इसका मैक्सिमम लिमिट कहाँ तक जाएगा, क्यू तक, यानी कि क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज तक यहाँ पर स्टोर हो सकता है, क्योंकि हमने क्यू अमाउंट ऑफ सप्लाई दिया चार्ज का। सो इन दिस केस हम छोटा सा एक एलिमेंट्री चार्ज लेते हैं, मतलब हम सपोज करते हैं कि डी क्यू चार्ज इसमें स्टोर हुआ, क्योंकि टोटल चार्ज पे हमें वर्क डन निकालना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि टोटल कितना चार्ज स्टोर हुआ ये हमें नहीं प-, पता है, ठीक है। हम लोअर लिमिट से अपर लिमिट तक लेके चलेंगे, यानी कि जीरो से लेके क्यू तक चलेंगे। हो सकता है कि क्यू से कम चार्ज हो, तो उस कंडीशन में जितना चार्ज का वैल्यू गिवन होगा उसको आप अपर लिमिट में रख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, as we know that, as we know that, आपने एक चीज़ पढ़ा है कि total work done energy consumed के बराबर होगी, यानी कि टोटल उतना ही वर्क डन होगा जितनी एनर्जी कंज्यूम्ड होगी। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, वर्क डन फाइंड कर लेते हैं और टोटल वर्क डन जितना निकलेगा उतना ही एनर्जी इसमें स्टोर होगा। So as we know that work done is equals to होता है, work done is equals to मिल जाएगा आपको वी इंटू, यानी कि potential into charge, okay. Let us suppose कि इसमें डी क्यू चार्ज स्टोर हुआ है। जब डी क्यू चार्ज यानी कि जब बहुत कम वैल्यू ऑफ चार्ज जब इसमें स्टोर होगा तो कह सकते हो इस कंडीशन में वर्क डन भी बहुत कम होगा, यानी कि for D Q amount of charge D W हो, यहाँ पे वर्क डन हो जाएगा, तो D W will be equals to V into D Q, okay. यहाँ पे आपको मिल गया वी इंटू डी क्यू। और इसमें टोटल चार्ज मान लो Q amount of charge store हुआ, सॉरी, अ, टोटल मैक्सिमम चार्ज हम मान लेते हैं कि क्यू है, Q amount of charge maximum है, यानी कि लोअर लिमिट जीरो होगी और अपर लिमिट कितनी होगी, मैक्सिमम, अ, सॉरी क्यू होगी यहाँ पे। तो मिल जाएगा आपको on integrating both side, on integrating Both side, both side from Q is equals to zero से लेकर कैपिटल Q तक, ठीक है। तो यहाँ पर वर्क डन को जब आप इंटीग्रेट करोगे तो टोटल वर्क डन मिल जाएगा is equals to integral of V into D Q from zero to Q. अब देखो यहाँ पर हम क्या करते हैं, पोटेंशियल की वैल्यू लिख लेते हैं। पोटेंशियल की वैल्यू हम जानते हैं क्या मिल जाएगा, Q अपॉन C, क्योंकि आपने पढ़ा है Q is equals to होता है सी वी, यानी कि V is equals to क्या मिल जाएगा, Q अपॉन C। तो ऐसे यहाँ पे लिख लेते हैं integral from zero to Q, Q upon C into D Q, क्योंकि चार्ज का फंक्शन है तो कह सकते हो कि C को हम बाहर ले लेंगे क्योंकि Capacitance होता है कांस्टेंट होता है, यानी कि work done is equals to मिल जाएगा आपको one upon C integral of Q into D Q from zero to Q. और आप जानते हो कि जब आप Q into D Q यानी कि x into D x है, इसको अगर आप इंटीग्रेट करते हैं तो क्या मिल जाता है, x power two upon two, ये वैल्यू में मिल जाता है। तो इन सिमिलर वे हमें मिल जाएगा क्या, work done is equals to one upon C into Q square by two, और इसका लिमिट कहाँ से कहाँ तक होगा, जीरो से लेकर Q तक। मीन्स इसका फाइनल वैल्यू हम कैपिटल Q रख देंगे और जो इसका इनिशियल वैल्यू होगा वो होगा जीरो। तो मिलेगा आपको work done is equals to one upon two C into, यहाँ पे देखो एक बार हो जाएगा कैपिटल Q का स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर, यानी कि कैपिटल Q का स्क्वायर माइनस जीरो तो कैपिटल Q स्क्वायर ही मिल जाएगा आपको, यानी कि W is equals to मिल जाएगा Q square upon two C. And energy consumed will be always equals to work done, so it will be equals to Q square upon two C. तो एक फार्मूला हमें मिल गया एनर्जी का Q square upon two C, यानी कि इतनी एनर्जी स्टोर होगी। अगर आप चाहते हो कुछ और भी फार्मूला यहाँ से डेवलप करना तो मिल जाएगा आपको U is equals to Q के जगह पे Q का वैल्यू रख लो, Q का वैल्यू क्या है सी वी, तो यहाँ पे मिल जाएगा C square V square upon two C. तो एक C से एक C कैंसिल हो जाएगा और मिलेगा आपको one upon two C V का स्क्वायर। ओके, तो इतनी एनर्जी किसी भी capacitor में स्टोर होगी। तो यहाँ पर हमने पढ़ा कि energy stored in a capacitor.